मेरट के एक बहुती अच्छे अंबेट कराइट वरकर हैं उनसे वाटसेप पर एक दिन बात हो रहे थी एक वीडियो उन्होंने देखा किसी पसंद के जवाब में मैंने वीडियो भेज़ा था उन्होंने उस वीडियो के जवाब में काफी बाचित होई और फिर उन्होंने लाश्ट में कहा कि धम क्या होता है मैंने उनको कहा कि मैं जल्दी ही आपको धम बताऊंगा बड़ा विशे है इसलिए वीडियो बना के जवाब दूँगा अच्छा रहेगा वाटसेप पे टाइप परने में बहुत टाइम ड़ता है और बड़ा मुस्किल होता है पूरे पाली साहित्य में धम सबसे बड़ा सत है पाली साहित्य से पहले भी धम बहुत बड़ा है आज भी धम बहुत बड़ा है जब तक ये universe रहेगी जब तक ये पूरा का पूरा जो लोक उत्तर है यानि के सरीर के बहार की जितनी भी चीज़े हैं पूरी दुनिया में सरीर से बहार यानि लोक से बहार लोक से उत्तर या लोक से परे लोक सरीर को बोलते हैं तो ये universe हो गया इस पूरे पूरे जगत में या संसार में धम सब्द हमेशा रहेगा चाए मनुस्य रहे या ना रहे, चाए जीब रहे या ना रहे चाए कोई भी संदशना आती रहे, कोई भी जाती रहे धम कभी खतम नहीं होगा, धम कभी नहीं मरेगा धम बुलकुल अजर और हमर है धम बुद्ध से भी बड़ा है क्योंकि जैसा कथाओं में कहानियों बताई जाते हैं कि 27 बुद्ध पहले हुए 28 में सम्यक्सम बोधी गौतम बुद्ध थे और बाकी आगे आते रहेंगे चोटे मोटे तो बुद्ध बहुत सारे लोग हुए है बच्चे बुद्ध हैं आरहते हैं यह बहुत सारे लोग हुए है सभी जगे हुए हैं एक बुद्ध के नाम से ना हो मगर बुद्ध जैसे गुणों से बहुत सारे लोग है जो धम को सीख लेता है धम को धारन कर लेता है, धम को सिद्ध कर लेता है, या धम को जान लेता है, वो व्यक्ति बुद्ध होता है, सिद्धार्त तब तक बच्चे थे, तब तक सुदोधन के पुत्र थे, जब तक धम को नहीं जाने, जब वो पेल के नीचे बैठ के और धम को समझ गए, धम को जान जो उच्छतम ज्यान है प्रकृति के अंदर नेचर के अंदर उसको जान ले उसको बुद्ध बोलते हैं या ऐसे बुद्ध जैसे बहुत सारे नाम हो सकते हैं अलगले भासाओं में तो धम सबसे बड़ा हुआ बेसिकली धम की छोटी मोटी हजारों लाखों परिवासाएं लोगों ने अपने हिसाब से गड़ी हुई है मगर जो प्राकर्तिक रूप से नेसरसिकी रूप से जो धम बुला जाता है उसका मतलब है धम धा से बना हुआ है धा का मतलब है अकुपाइट करना धारन करना ग्रण करना क्या घ्रण करता है, कौन घ्रण करता है, कैसे उसको accept करता है, ये बहुत simple सा सिध्धानत है, नेचर के अंदर, प्रकृति के अंदर, जितने भी पधार्थ हैं, जितने भी मटेल हैं, चाहे वो waves के रूप में, vibration के रूप में, तरंग के रूप में हैं, चाहे वो अणू परमा उनके पार्ट है, न्यूटोन है, प्रोटोन है, इलेक्टोन है, पोजिटोन है, हजार उत्रे के पार्टिकल उसके अंदर है, उन सब का चलने का, यानि कि उनके चिपकने का और उनके अलग होने का, या उनके चलने का, एक नियम फिक्स है, जो प्राकर्टिक नियम है, प्राक गर्मी देंगे तो उसका नियम fix है कि वो भाब बनके उड़ जाएगा और उस भाब को अगर आप उसका temperature निकाल देंगे उसको ठंडा temperature देंगे तो उसका नियम fix है कि वो दुवार से पानी बन जाएगा और उस पानी को अगर और temperature आप निकाल लेंगे उसका और उसकी गर्मी temperature पहुँचेगा तो वो बढ़ जाएगा फिर वो glass से बाहर automatic निकलाएगा ये सद्धान्त प्राकरती के अपने आप बने हुए सद्धान्त हैं इन सब के कारण होते हैं किसी का temperature यानि तापमान गर्मी बढ़ा के किसी को दबा के यानि मिट्टी जो पहाडों से आती है और जिसको पानी बारिसका लेके आता है जो नदी के रूप में रिवर के रूप में बहती है और जब वो समुंदर में धिदीदे जाती है तो मट्टी के उपर मिट्टी के उपर मिट्टी मिट्टी के उपर मिट्टी के आती है तो उसको sedimentation rock बोलते हैं यानि वो पहाड में, पत्थर में convert हो जाती है, दवाब की कारण वो पत्थर बन जाता है ये प्राकरतिक नियम इसका कोई time limit कहीं भी नहीं है बुद्ध ने कोई time limit और frame कभी नहीं बताया, time की dimension के बारे में कोई बात उन्होंने कभी नहीं की इसलिए ये कहना कि धंब क्या है, एक बहुत सीधा सा सरल सा इसका answer है कि जो होता है, वो एक नियम से बना हुआ होता है उसको धंब कहते हैं यानि जो प्राकरतिक है, जो सिध्धान्तिक है जो सिध्धान्त है, जो principle है जो philosophy है, उसके चिपकने की और उसके हटने की जैसे हम मनुस्य हैं जब हम पैदा होते हैं तो बहुत छोटे से एक पार्ट से हम पैदा होते हैं जिसमें एक software आता है और एक hardware आता है और हम धीर धीरे धीरे material जो हम खाते हैं, पीते हैं जो air से हम हवा लेते हैं या जो atmosphere से temperature लेते हैं उसके नसार हम बढ़ने सुरू हो जाते हैं और fix एक बढ़ने के बाद में फिर हम घटने सुरू हो जाते हैं हमारा पानी शरीर का खतम हो जाता है हड़ीया दिखायी देने सुरू जाती है हमारे दाट तूटने शुरू हो जाते हैं हमारी जो नसे हैं वो दिखाई देने शुरू जाती है बाल उड़ने शुरू हो जाते हैं सरीर पहड़ी आने शुरू हो जाती है रंग हमारे बेगार हो जाते हैं चमक हमारी फीगी पड़ जाती है फिर हम कितना भी खालें, कितना भी पीलें, फिर वो सरी में मास नहीं चुड़ता और धीरे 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 हम डीके होने लगते हैं हमारा कोई औरगन या कोई पार्ट जो ज़्यादा छे हो जाता है ज्यादा जिसका नुक्सान हो जाता है वो फेल हो जाता है और फिर सरी पूरा पूरा बंद हो जाता है ये principle नेसरगिक है जो प्रकती ने करोड़ो साल में जाके बनाया है मास से मास यानि कि पधार से पधार चपकता है और पधार से पधार हटता है दुनिया में जब creation होता है पैदा होता है तो धम में मास का चपकना कारण से होता है उसका पधार्थ का चपकना कारण से होता है और फिर जब मास यानि जो पधार्थ है जब वो छुड़ता है लगलग होता है तो उसको हम डिके बोलते हैं या उसको बोलते हैं च्छे या वो खतम हो रहा है या मिट्टू को प्राप्त हो रहा है ये धमका सीधा सा सिध्धानते इसी धमके वारे में भगनवान बुद्ध ने देखा कि कैसे चीजें आती हैं कैसे जाती हैं यानि दुख भी उन्होंने देखा कि कैसे सरीर में प्रिवश्ट होता है और कैसे सरीर में वो काम करता है यानि दुख का जो सॉफ्टेर आता है दुख की जो तरंगे आती है वो तरंगे हमारे सरीर पे कैसे प्रभाव डालती है दुख कभी ऐसे नहीं आता है किसी ने आपको थैले में रखके एकलो दुख दिया और आप घर ले गए और सब को बांट लिया आपने कि सौसो ग्राम सब लोग खालो इस दुख को दुख कभी ऐसे नही आता कि आपने दुख लिया और अल्मारी में रखा हुआ है और वहाँ पड़ा हुआ है दुख ऐसे कभी नहीं आता कि शरीन मैंसे आपने कहीं कोई 50 ग्राम दुख है और वो निकाल के किसी को दे दिया हिए हमारा दुख तो चला गया दुख जब भी आता है या सुख जब भी आता है वो तरंगों के रूप में आता है सिर्फ एक information आती है और वो information सरीर में कैसे काम करती है वो जानकारी कैसे काम करती है वो अंदर से कैसे काम करता है ये बुद्ध ने देखा ये जाना और इसको समझने और जानने के बाद में फिर उन्होंने देखा कि सरीर कैसे काम करता है, कैसे बनता है, ये चीज़ें कैसे काम करती है और जब उन्होंने अपने सरीर के सारे function जान लिए, कैसे सुख आता है, कैसे दुख आता है, खाना कैसे काम करता है, सांस कैसे काम करती है, सरीर में blood pressure कैसे बनता है, कैसे घरता है, सरीर के अंग कैसे काम करता है, मल कैसे निकलता है, भोजन मल कैसे बन जाता है, ये बारिक से ब ध्युट अच्छे हैं बहुत संदर हैं या कोई पिशोंसागी बात करता है तो कैसे हमारे सरीर में ये तरंगे उठती हैं जिन से हमें बड़ा अच्छा अनुभव होता है ये बारीख से बारीख बात देखने के बाद में उन्होंने अपने अंदर की सारी तरंगों को देखा, फिर उन्होंने लोकुतर यानि सरी के बाहर देखा, तब उन्होंने कहा कि कपंतु कबुद्ध यानि के सारी जिगे कमपनी कमपन हैं, सारा मटिल कमपनी कमपन हैं, ये जुड़ता है, ये जुड़ता है, ये ज इतने धम के वारे बताये हैं यानि धम की महत्ता बहुत जादा है धम बहुत है बाद में लोगों ने क्योंकि धम को धरम बना दिया और धरम को जोड़ दिया अलग-लग घटनाओं से अलग-वातों से प्राकृति बाते बाते इक तरफ हो गई और और जो बातें प्रक्रतिक थी यानि जो प्रक्रति में नहीं थी जो मैनमेट थी जो मनुस्य ने बनाई है उनको जोड़के धरम को बताने लगे उनको जोड़के धरम को सिखाने लगे और धरम का फिर धंदा और वैपार भी होना सुरू हो गया बुद्ध के समय में धरम का य धम के यहाँ ओपर में जानना चोड़ दिया और धम को ऐसे मांने लगे जैसे धम को इवस्तू है किसी ने दी और ले आये या ये बता दिया तो धम हमें आ गया धम के उपर बड़े-बड़े वेक्षान होने लगे धम के वारे में धर्म के वारे में चाचार होने लगी धर्म के बड़े सारे धुरंदर हो गए धुरंदर कोई नहीं हुआ बुद्ध जो थे धुरंदर थे धुरंदर से धुरंदर हो गया और धुरंदर में आदमी ये माने लगा कि मैं सब जानता हूं और सब पचाता ह धम बहुत छोटा और बहुत साध्रान सा भी है और धम बहुत विशाल है और बड़ा भी है हर एक मनुस्य में प्रकरति की हर चीज में अगर मैं आप समय यह बात कर रहा हूं तो यहां भी धम काम कर रहा है आप सुन रहे हैं यहां भी धम काम कर रहा है आप बच्चे को प्यार करते हैं वो भी धम के अनुसार करते हैं आप उसको डाटते हैं वो भी धम के अनुसार करते हैं जितने भी चीजें हैं जितने भी सद्धानते हैं उनको धम बोलते हैं धम प्राकरतिक होता है, बड़ा होता है, इसकी हजार व्याख्या हो सकती है, इसकी हजार किताबे हो सकती है, इसकी हजार बाते हो सकती है, इसकी हजार को विद्वान हो सकते हैं, इसकी हजार लोग एक दूसरी के उपर अपनी विद्वान हो सकते हैं, मगर यह बहुत सिंपल स इक गरीब आदमी है, वो भी धम के नुसरा काम करता है, एक जानवर है, वो भी धम के नुसरा काम करता है, पेड़ भी धम के नुसरा काम करता है, प्रत्वी भी धम के नुसरा चलती है, मौसम भी धम के नुसरा चलते है, मनुस्य भी धम का है, क्योंकि प्राकर्टी खेम उस् जोड़ेंगी, मिलेंगी. उनका भी एक धम इसी धमघ को लोगो खोजते हैं। Material mean खोजते हैं, जो सामान होता उसमें खोजते हैं, नेनी चीजें बनाते हैं. उसको Modern Science बोलते हैं या उसको iagyan बोलते हैं, या उसको कहते हैं कि हमने यह इजारत कर दिया या पैदा कर दिया प्राकर्तिक रूप में सारी चीजे मौजूद हैं सिर्फ उनको खोजरा बाकी है धम निरंतर अपना काम करता है वो ना कभी से डरता है ना कोई इसका पक्षपात करता है ना उसके लिए इसके लिए पड़ा है अगर धम के अनुसार प्रत्वी पे अर्थ कुक आएगा तो वो तबी आएगा जब टेक्ट्रोनिक प्रेटों के अंदर कोई हलचल होगी दवाब जादा होगा या प्रत्वी के अंदर के इमोशन जादा उपर नीचे होगे और जो उसके प्रभाब होगे वो समान रूप से सबी के लिए समान आता है इसलिए धम सबी के लिए समान रूप से फायदा भी देता है नुकसान भी देता है धम के अनुसार अगर आप जीवन जीएंगे जीवन भर सुखी रहेंगे अगर अधम के अनुसार चलेंगे यानि जो प्राकर्टिक बाते हैं उसके अगेंश्ट में चल जो अधम के अनुसार कार्म करते हैं। जाएंगे कोई नियम आपको दिया हुआ है अपनी लालच में उसे तोड़ेंगे तो वो अधम है देर जाएंगे तो वो अधम है और धम का आदमी को पता रहता है धंम भुध जोटा भी है धन्यवाद होईट गपाइट दर से वह जा किнд Kelsey सा शक्तिल थर्टाइट, कि ट